नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आप अपने Windows 10 कंप्यूटर और Laptop को आसानी से reset या Format कर सकते हैं, वो भी बिना डाटा को लूज किए। कंप्यूटर को Format और reset करने से आपके कंप्यूटर की ड्राइव में मौजूद सभी data erase हो जाता है और Windows दोबारा से reinstall होती है। ऐसा आपको कई कारणों से करना पड़ सकता है, जैसे अगर आपके पास एक पुराना कंप्यूटर या Laptop है और आप उसकी परफॉर्मेंस को बेहतर करना चाहते हैं, या फिर अगर आपको एक न्यू विंडो अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करनी है तो भी आपको उसे Format करने की जरूरत पड़ती है। इसके अलावा अगर आप अपने कंप्यूटर की ड्राइव्स को क्लीन करना चाहते हैं तो भी आप उसे Format कर सकते हैं। तो इसके लिए नीचे स्टार्ट बटन पर क्लिक करें, फिर सेटिंग्स को ओपन करें। अब आपको यहां अपडेट एंड सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां लेफ्ट साइड में रिकवरी ऑप्शन पर क्लिक करें। यहां reset this PC में गेट स्टार्टेड बटन पर क्लिक करें। अब अगर आपको अपनी पर्सनल फाइल्स को सेव रखना है तो आप पहले ऑप्शन कीप माय फाइल्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे आपके कंप्यूटर में मौजूद जो भी फाइल्स हैं वह डिलीट नहीं होंगे। हालांकि आपके ऐप्स को डिलीट कर दिया जाएगा, लेकिन अगर आपको अपने कंप्यूटर को पूरी तरह से क्लीन करना है तो आप दूसरे ऑप्शन रिमूव एवरीथिंग को सिलेक्ट कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आप अपनी पर्सनल फाइल्स को सेव रखना चाहते हैं तो उनका किसी एक्सटर्नल ड्राइव जैसे पेन ड्राइव या सीडी डीवीडी में बैकअप ले लें। अब आपको चूज कर है कि आप Windows को कैसे reinstall करना चाहते हैं। अगर आपके कंप्यूटर में Windows ऑलरेडी मौजूद है तो आप दूसरे ऑप्शन लोकल reinstall पर क्लिक करें। अदरवाइज आप क्लाउड डाउनलोड ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं, जिससे विंडो ऑनलाइन डाउनलोड होगी और फिर आपके कंप्यूटर में reinstall होगी। आमतौर पर आपके कंप्यूटर में ऑलरेडी विंडो मौजूद होती है तो आपको लोकल reinstall ऑप्शन को सिलेक्ट करना चाहिए। अब नेक्स्ट पर क्लिक करें। अब यह थोड़ा प्रोसेसिंग करेगा। अब आपका कंप्यूटर reset होने के लिए रेडी है। आप view apps that will removed पर क्लिक करके यह देख सकते हैं कि पीसी को reset करने से कौन-कौन से ऐप्स रिमूव हो जाएंगे। चाहे तो आप इन्हें नोट डाउन कर सकते हैं ताकि बाद में आप इन्हें दोबारा इंस्टॉल कर पाएं। अब जैसे ही आप reset बटन पर क्लिक करेंगे, आपका पीसी रीस्टार्ट होगा और विंडो जो है वह दोबारा से reinstall होनी शुरू होगी। इस बीच आपको कुछ नहीं करना है। इसमें 5 से 10 मिनट लग सकते हैं। सो होपफुली इस वीडियो को देखकर आप अपने कंप्यूटर या Laptop को Format कर पाए होंगे। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगी तो please like, comment, share and subscribe.